अस्सलाम वालेकुम welcome to Funny Queen. मेरी पोस्ट पर आने वालों अल्लाह तुम्हें सेब वाला मोबाइल दे, आमीन। आज आखिरकार वो घड़ी आ ही गई जिसका मुझे बरसों से इंतज़ार था, लेकिन चल नहीं रही, शायद सेल ख़त्म है। हम लड़कियों की ज़िंदगी का सफ़र। बेटी चाय पिला दो, बहन चाय पिला दो, बेगम चाय पिला दो, बहू चाय पिला दो, अम्मी चाय पिला दो। मरहुमा चाय बहुत अच्छी बनाती थी। मीठा आम, अच्छी पप्पो, खामोश शोहर, लाल तरबूज और सुबह के वक्त पाँच मिनट की मज़ीद नींद किस्मत वालों को ही मिलती है। किसी ने मुझसे पूछा, मर्द और औरत में अफजल कौन है? मैंने कहा, मर्द। उन्होंने पूछा, वो कैसे? मैंने कहा, आज तक किसी औरत का नाम अफजल नहीं सुना। पहले मुझे लगता था मैं क्यूट हूँ, पर जब मैंने ख़ुद को जूम करके देखा तो मुझे पता चला कि मैं तो बेतहाशा क्यूट हूँ। जो कहते हैं कि ब्रेकअप का दुख सबसे ज़्यादा होता है, उनसे पूछना था कि कभी चाय की शदीद तलब हुई हो और पतीली एक भी साफ़ ना हो, इस गम से गुज़रे हैं आप? चिराग लेकर भी ढूंढोगे ना तो भी मुझ में कोई अच्छी आदत नहीं मिलने वाली, सिवाय शरारतों के। अम्मी लो बिरयानी खा लो, मैं मुझसे नहीं खाई जाती उसके बिना। अम्मी चप्पल उठाते हुए, कौन है वो? मैं, रायता अम्मी जी रायता। सुबह साढ़े पाँच बजे उठकर दो सेकंड्स के लिए आंखें बंद करो तो आठ बज जाते हैं। ये सही तमाशा है वैसे। मेरी बेस्टी पानी पीने उठी तो एक चुड़ैल को देखकर इतना डर गई कि 104 बुखार हो गया। डॉक्टर आया, मेडिसिन दी और जाते हुए बोला कि बराए मेहरबानी किचन में लगा शीशा उतार दे, अगर ये लड़की दोबारा डर गई तो इसका बचना नामुमकिन है। लोग सुबह सुबह उठ के पहले शीशा देखते हैं, उसके बाद दिन में कोई नुकसान हो जाए तो कहते हैं पता नहीं आज किस मनहूस का मुंह देख लिया। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि दुनिया मेरे बारे में क्या कहती है, मैं वैली हूँ, निकम्मी हूँ, ये मेरी माँ कहती है। वो बोल रहा है भूल जाओ मुझे कोई और मिल गई है। अब मैं उसे कैसे बताऊँ दूसरी आईडी से भी मैं ही हूँ। ਤੈਨੂੰ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ ਸੋਹਣਿਆ, ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। अगर अंग्रेज़ देख ले कि हम आम खाने के बाद उसकी गुठली का क्या हाल करते हैं तो हमारे बहुत से कर्जे माफ़ हो सकते हैं। ना जाने कौन सी लड़कियां होती हैं जिनके लिए लड़के रोते और ख़ुदकुशी करते, एक हम हैं जिनके लिए कोई ज़बानी धमकी भी नहीं देता। प्यार मोहब्बत ते दूर दी गल। तुम लोग मेरा दर्द नहीं समझोगे। बिरयानी खा रही थी, आखिरी बाइट में इलायची आ गई। आदमी पल छोड़कर पकोड़े समोसे खाता है, फिर बीमार पड़कर अस्पताल जाता है। अस्पताल के बिस्तर पर वो रिश्तेदारों के लाए हुए सेब, माल्टे और अंगूर खाता है और रिश्तेदार खुद अस्पताल के बाहर बैठकर पकोड़े और समोसे खाते हैं। बस यही ज़िंदगी का चक्कर है। उसने पूछा कोई ऐसी डिश जो घर वाले सिर्फ आपसे बनवाते हैं। मैंने इंतहाई सादगी से जवाब दिया, दिमाग की दही। तो ऐसी मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी हर न्यू वीडियो आप तक भाग भाग के पहुंचे। आज की वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें। ओके, टाटा, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।